technical analysis फ्री कोर्स की इस सीरीज़ में अब हम अपनी फाइनल वीडियो पर पहुंच गए हैं, जिसमें मैं आपको सिखाऊंगा कि कैसे आप लीथल ट्रेडिंग strategy की हेल्प से stock market में swing trade करके बहुत मोटा मुनाफा कमा सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपसे अपनी पर्सनल ट्रेडिंग strategy शेयर करूंगा जो मैं खुद swing trade करने के लिए यूज़ करता हूं। इस स्ट्रैटेजी में मैंने RSI, RS और 21, 55, 100 days exponential moving average indicator को यूज़ किया है। अगर आप इन तीन इंडिकेटर्स के बारे में नहीं जानते तो मैं आपको हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप पहले इन इंडिकेटर्स के बारे में अच्छे से जान लें, जिनका लिंक मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और जो लोग इन इंडिकेटर्स के बारे में अच्छे से जानते हैं वो आगे इस वीडियो को कंटिन्यू कर सकते हैं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें, ताकि ये वैल्यूएबल नॉलेज बाकी के लोगों तक भी पहुंच सके। तो चलिए बिना आपका कीमती समय वेस्ट किए वीडियो के मेन मुद्दे पर आते हैं। ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी डिस्कस करने से पहले हम अपने लिए एक बढ़िया सा स्टॉक फाइंड आउट कर लेते हैं। स्टॉक्स को फाइंड आउट करने के लिए मैं एक बहुत ही बेहतरीन टूल को यूज़ करता हूं और उस टूल का नाम है Stockedge. Stockedge stock market की दुनिया का वो बेहतरीन टूल है जो हमारी ट्रेडिंग की जर्नी को और भी ज़्यादा आसान बना देता है। ये टूल हमें कुछ बहुत ही बेहतरीन स्कैन्स प्रोवाइड करता है, जिन्हें कंबाइन करके हम अपने लिए अच्छे स्टॉक्स को फाइंड आउट कर सकते हैं। ट्रेडिंग के लिए स्टॉक्स कैसे फाइंड आउट किए जाते हैं ये मैं इससे पहले वाली वीडियो में सिखा चुका हूँ। अगर आप स्टॉक्स को फाइंड आउट करना सीखना चाहते हैं तो आप वो वीडियोस भी देख सकते हैं, जिसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मैं मोस्टली उन स्टॉक्स में ट्रेड करता हूं जो टेक्निकली एंड फंडामेंटली दोनों तरह से स्ट्रॉन्ग हो, इसलिए मैंने ये अपने लिए ऑलरेडी एक स्कैन बना रखा है। ये स्कैन मुझे NSE के उन स्टॉक्स को फिल्टर करके देता है जो टेक्निकली एंड फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग हैं और जिनको ज़्यादा समय के लिए होल्ड करने का रिस्क कम है। इन स्कैन्स को मैं ऑलरेडी अपनी प्रीवियस 2 वीडियोस में एक्सप्लेन कर चुका हूं, जिसे आप देख सकते हैं। तो ये सारे वो स्टॉक्स हैं जिनके अंदर हम ट्रेड कर सकते हैं। इतने सारे स्टॉक्स में ट्रेड करना is next to impossible. तो हमें इन स्टॉक्स में से भी उन स्टॉक्स को फिल्टर करना पड़ेगा जो टेक्निकली स्ट्रॉन्ग हैं और कुछ ही दिनों में हमें अच्छा रिटर्न दे सकते हैं। इन स्टॉक्स को फिल्टर करने का जो तरीका है वही हमारी लीथल ट्रेडिंग strategy है, जो इस वीडियो का मेन मुद्दा भी है। तो सबसे पहले आपको इन स्टॉक्स की CSV file को डाउनलोड कर लेना है और इन स्टॉक्स को अपने ट्रेडिंग टर्मिनल पर ऐड कर लेना है। मैं ट्रेडिंग टर्मिनल के लिए ट्रेडिंग व्यू को यूज़ करता हूँ। अगर आप कोई और टर्मिनल भी यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। मैंने CSV file के स्टॉक्स को टर्मिनल पर ऐड कर दिया है और अब हम बारी बारी से इन सभी स्टॉक्स को टेक्निकली एनालाइज करेंगे और इन सभी स्टॉक्स में से अपने लिए एक बढ़िया सा स्टॉक फाइंड आउट करेंगे। आप देख सकते हैं कि अभी हमारा टर्मिनल एकदम से ब्लैंक है, इसके ऊपर अभी कोई भी इंडिकेटर या लाइंस वगैरह प्लॉट नहीं की गई हैं। तो सबसे पहले हम अपने पहले इंडिकेटर को अप्लाई करेंगे, जिसका नाम है एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। आप यहाँ इंडिकेटर्स के ऊपर क्लिक करके किसी भी इंडिकेटर को सर्च करके अप्लाई कर सकते हैं। EMA को अप्लाई करने के बाद इसकी कुछ सेटिंग्स करनी पड़ेंगी।
मैं 21, 55, 100 डेज EMA को यूज़ करता हूँ। तो सबसे पहले मैं इन इंडिकेटर्स की सेटिंग्स में जाकर इसकी लेंथ सेट कर देता हूँ। इसके बाद अब हम दूसरा इंडिकेटर अप्लाई करेंगे जिसका नाम है RSI यानी रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स। RSI को भी अप्लाई करने के बाद मैं इसकी सेटिंग्स में जाकर इसकी रेंज सेट कर दूंगा। अपर बैंड की रेंज मैंने 60, मिडल बैंड की रेंज 50 और लोअर बैंड की रेंज मैंने 40 पर सेट की है। RSI को सेट करने के बाद अब मैं तीसरे इंडिकेटर को अप्लाई करूंगा जिसका नाम है RS यानी रिलेटिव स्ट्रेंथ। RS और RSI भले ही सुनने में एक जैसे लगते हों, लेकिन इनमें फ़र्क है जो मैं अपनी प्रीवियस वीडियोस में एक्सप्लेन कर चुका हूं। RS indicator की सेटिंग्स में जाकर हम इसके पीरियड को 55 पर सेट कर देंगे। बाय डिफ़ॉल्ट ये पीरियड 123 डेज़ का होता है, लेकिन मैं 55 डेज़ ही यूज़ करता हूँ। फाइनली ट्रेडिंग के लिए हमारा टर्मिनल तैयार हो चुका है। अब हम कोई भी एक स्टॉक को चूज़ कर लेते हैं जिसके ऊपर हम ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी को डिस्कस करेंगे। तो चलिए टाइटन को चूज़ कर लेते हैं और इसके ऊपर ही बात करते हैं। swing trading के लिए मैं 2 hours and 1 day time frame को यूज़ करता हूँ। कुछ लोग 4 आवर्स को भी यूज़ करते हैं, लेकिन मुझे 2 आवर्स वाला टाइम फ्रेम सही रहता है। अगर कोई स्टॉक 2 आवरली एंड 1 डे दोनों चार्ट्स में अपने 21, 55, 100 डेज एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रहा है और उसका RSI 50 के ऊपर है, साथ ही साथ अगर उस स्टॉक का RS भी पॉजिटिव है यानी ग्रीन सिग्नल दे रहा है, तो समझ जाइए कि उस स्टॉक में एक अच्छा खासा मोमेंटम है और वो स्टॉक और भी आगे जाने की ताकत रखता है। और अगर कोई स्टॉक अपने 2 our and 1 day chart में 21, 55, 100 डेज एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस के नीचे है और उसका RSI 50 से नीचे है और साथ ही साथ उसका RS red है यानी ग्रीन सिग्नल दे रहा है, तो आपको उस स्टॉक से एग्जिट कर लेना है, क्योंकि हो सकता है कि इस कंडीशन में स्टॉक्स और नीचे चले जाएं। और अगर कोई स्टॉक 2 आवरली वीक है और 1 डे के चार्ट में स्ट्रॉन्ग है, तो हो सकता है कि वो स्टॉक आने वाले कुछ दिनों में अपना मोमेंटम फिर से गेन कर ले, क्योंकि 1 डे चार्ट में वो अभी भी स्ट्रॉन्ग दिखाई पड़ रहा है। तो आप 2 आवरली के चार्ट के बेसिस पर उस स्टॉक में पोजीशन ले सकते हैं। जैसा कि टाइटन में साफ दिखाई दे रहा है कि ये स्टॉक अपने 1 डे टाइम फ्रेम के चार्ट में काफ़ी स्ट्रॉन्ग है और साथ ही साथ 2 आवरली चार्ट में भी स्ट्रेंथ दिखा रहा है। टाइटन 7 जुलाई से लगातार अप ट्रेंड में है, जब इसका प्राइस 2100 के करीब था, और अब देखिए इसका प्राइस 2700 के ऊपर है। जिस किसी ने भी टाइटन में 7 जुलाई को पोजीशन ली होगी और इस स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग इसे होल्ड किया होगा, तो सोचो उसने कितना मोटा प्रॉफिट कमाया होगा। तो ये था वो क्राइटेरिया और स्ट्रेटजी जिसे यूज़ कर आप stock market में स्विंग ट्रेड कर सकते हैं। इसी क्राइटेरिया को यूज़ कर आपको अपने लिए ऐसे ही स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स को फाइंड आउट करना है। Stockedge हर शाम को लेटेस्ट डेटा को अपलोड कर देता है ताकि आप नेक्स्ट डे ट्रेड करने से पहले अपने लिए बढ़िया स्टॉक्स को ढूंढ सकें।
देखिए, थोड़ी बहुत मेहनत तो आपको करनी ही पड़ेगी। बिना मेहनत किए आप stock market से पैसा कभी नहीं कमा सकते। अगर आप खुद से ये सारी रिसर्च नहीं करेंगे और टिप्स के बेसिस पर ट्रेड करेंगे तो प्रॉफिट कभी भी नहीं होगा। stock market टाइम मांगती है और जो बंदा मार्केट को अपना टाइम देने के लिए रेडी है तो मार्केट भी बदले में उसे काफ़ी सारा प्रॉफिट देती है। इस चैनल का मकसद ही यही है कि आपको stock market की सही जानकारी दी जाए ताकि आप टिप्स लेने की जगह टिप्स देने के काबिल बन सकें। I hope इस वीडियो के माध्यम से मैं आपकी उम्मीदों पर खरा उतरा होऊंगा। अगर आपका कोई डाउट या सजेशन है तो आप उसे कमेंट बॉक्स में या फिर मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पर मुझसे पूछ सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियोस एंड एफर्ट्स पसंद आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर और हमारी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कर इस चैनल की ग्रोथ में अपना कंट्रीब्यूशन करें। अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो जल्द ही मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।